नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे इस विशेष कार्यक्रम में जिसका नाम है ग्रहों की चाल। हम सभी जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं, जीवन में तरक्की करना चाहते हैं। व्यापार और नौकरी क्या करें, कई बार इस चीज़ में हम कंफ्यूज हो जाते हैं, असमंजस में पड़ जाते हैं। आखिर इसका जवाब हमें कौन दे? जी हाँ, हमारी कुंडली ही इसका जवाब दे सकती है। अगर आप भी कुंडली के माध्यम से ये जानना चाहते हैं, ये पहचानना चाहते हैं कि आपके लिए व्यापार ठीक है या नौकरी ठीक है, तो आज का कार्यक्रम आपके लिए बेहद खास रहने वाला है। लेकिन सबसे पहले हम स्वागत करना चाहेंगे विश्व विख्यात Jyotish Acharya Subhashish जी का। तो आइए स्वागत करते हैं गुरुजी का और जानते हैं उनसे कि व्यापार और नौकरी अगर हमें करनी है तो किन चीज़ों का ध्यान हमें रखना होगा। आचार्य श्री, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी। देखिए भावना जी, जब हम व्यापार की और नौकरी की बात करते हैं तो हमें सबसे पहले इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हमारी कुंडली में व्यापार करना अच्छा रहेगा या नौकरी करना, क्योंकि नौकरी करने वाले ग्रह अलग होते हैं और व्यापार करने वाले ग्रह अलग होते हैं।
जी।
अनेक लोग आपने देखे होंगे कि साथ-साथ में नौकरी भी करते हैं और व्यापार भी कर लेते हैं, वो स्थितियां अलग होती हैं।
बिल्कुल।
अगर व्यक्ति नौकरी करना चाहता है, और बहुत सारे लोग देखे होंगे आपने कि नौकरी में सक्सेस मिल जाती है उनको, और बहुत सारे ऐसे लोग होंगे कि उन्होंने जीवन भर नौकरी करते रहे, कभी भी उन्हें सक्सेस हासिल नहीं हुई।
बिल्कुल। सक्सेस जी।
तो ये ग्रहों का ही प्रभाव है।
बिल्कुल।
अगर जन्मपत्रिका में देखा जाए तो नौकरी का भाव जो होता है वो छठा भाव होता है। अगर ग्रह की बात करें तो शनि महाराज यहाँ विराजमान हो जाएं, उच्च के विराजमान हो जाए, अच्छी स्थितियों में विराजमान हो जाए, तो ऐसा समझ लीजिए ऐसा व्यक्ति नौकरी करने के बाद भी वो अच्छी स्थिति में अपना गुजारा कर सकता है। धन संपदा वो नौकरी से ही प्राप्त कर सकता है, अगर शनि महाराज सिक्स हाउस से संबंध बनाते हों।
बिल्कुल। जी।
ऐसे ही अगर हम जानें कि मंगल और सूर्य सिक्स हाउस में विराजमान हो, तो ये भी देखा गया है कि ऐसा व्यक्ति सेना में भर्ती हो सकता है, नौकरी में उसको अधिक सफलता प्राप्त होती है।
जी। जी।
अनेक लोग ऐसे देखे होंगे आपने कि साथ-साथ में नौकरी भी कर लेते हैं और व्यापार भी कर लेते हैं, उनकी कुंडलियां बिल्कुल अलग होती हैं। अगर हम व्यापार की बात करें तो व्यापार का कारक है बुध।
जी।
अगर जन्म पत्रिका के अंदर बुध बलशाली होकर के विराजमान हो, सप्तम भाव वो भी बलवान होना चाहिए।
जी।
जिस व्यक्ति ने व्यापार करना है, इन दोनों चीज़ों को देखना बड़ा ही आवश्यक है उसके लिए। अगर सप्तम भाव बलहीन है तो व्यापार करने के बाद भी आपको मुंह की खानी पड़ सकती है।
जी।
बहुत सारे लोग सोचते होंगे कि व्यापार बड़ा आसान है, लेकिन अगर सप्तम भाव अगर कमज़ोर है तो आप अपनी पत्रिका दिखा करके ही व्यापार करें।
बिल्कुल।
अगर वहीं बुध कमज़ोर है तब भी आप पत्रिका दिखा करके ही व्यापार करें, तो सफलता की ऊंचाइयों पर पहुंच सकते हैं व्यापार के माध्यम से।
जी। जी।
अन्यथा आप व्यापार में रह कर के भी पैसा कमाएंगे नौकरी से और व्यापार में लगाते जाएंगे।
जी। जी।
अनेक लोग ऐसे देखे हैं मैंने कि आज भी वो नौकरी करते हैं और व्यापार की उनकी जो चाह है वो ख़त्म नहीं होती,
जी।
और नौकरी से पैसा लेते हैं और व्यापार में लगा देते हैं।
व्यापार में लगाते हैं।
तो सबसे पहले अपनी जन्म पत्रिका का विश्लेषण विधि पूर्वक करवाना चाहिए।
बिल्कुल। दर्शकों, तो ये बेहद ज़रूरी हो जाता है जब भी आप नौकरी या व्यापार करें तो अपनी कुंडली का विश्लेषण ज़रूर करवाएं। अगर आप अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाना चाहते हैं तो नंबर आपके स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, आप बात कर सकते हैं, सलाह ले सकते हैं, क्योंकि हमारी जो जन्म कुंडली होती है वो हमारे जीवन का आईना होती है, वो हमारे जीवन का प्रतिबिंब है। अगर आप उसके माध्यम से चलते हैं तो निसंदेह आपको जीवन में कामयाबी ज़रूर मिलती है। और आचार्य श्री हमारे साथ मौजूद रहते हैं। आचार्य श्री, इसी के साथ एक सवाल मेरे मन में आता है कि कई बार देखने को मिलता है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो जन्म से ही धनी होते हैं।
देखिए, ये हमें थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा कि जो लोग जन्म से धनी होते हैं, धनवान परिवार में पैदा होते हैं, कहीं ना कहीं पिछले जन्मों में वो मोती दान करके आए होते हैं।
जी।
आपने सुना भी होगा कि ये व्यक्ति तो बड़ा धनी है, सो कुछ नहीं करना पड़ रहा,
जी। बिल्कुल।
किराया आ रहा है, सब कुछ उसको अपने हिसाब से सब कुछ प्राप्त हो रहा है।
जी।
लेकिन ये बात पिछले जन्मों के कर्मों से निर्धारित होती है।
जी।
अगर किसी व्यक्ति ने पिछले जन्मों में अच्छे कर्म किए हों तो निश्चित तौर पर इस जन्म में वो संपत्ति को भोगेगा ही भोगेगा।
जी।
आप कितना भी रोक लीजिए,
जी।
उस संपत्ति को भोगेगा ही भोगेगा वो।
बिल्कुल।
आपने बहुत बार देखा होगा कि एक जातक जिस परिवार में पैदा हुआ और अचानक से गाड़ी घोड़ा उस परिवार में आने लग गए।
बिल्कुल। जी।
इसका मतलब ये हुआ कि पिता या माता के भाग्य में नहीं था, लेकिन उस पुत्र के भाग्य में था कि वह जिस दिन पैदा होगा उस दिन गाड़ी घोड़ा सब कुछ मकान उसके पास होगा।
जी। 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 जी।
तो यही पिछले कर्मों का पुण्य फल है।
जी।
जब आप पिछले जन्मों के कर्मों के अनुसार, और कहा भी गया है कि जैसा बीज आपने बोया है वैसा ही आप फल काटोगे, तो हमारी कुंडली ये बताती है कि व्यक्ति पिछले जन्मों के कर्मों के अनुसार धनवान बन रहा है।
जी। आपको काटना। जी।
अक्सर मुझे यहाँ पर एक कहानी याद आती है कि भगवान कृष्ण जब माता देवकी के पास पहुँचे तो माता देवकी ने कहा कि तुम तो प्रभु हो, वो सभी लोग कहते हैं, तो मुझे कारागार में चौदह वर्ष तक क्यों रहना पड़ा?
जी।
तो उन्होंने यही कहा कि पिछले जन्म में आप मेरी केकई माता के नाम से जन्मी थी,
जी।
तो इसी कारण आप चौदह वर्ष तक आप मेरे से दूर रही। तो माता देवकी कहती हैं कि कौशल्या का क्या हुआ? तो उन्होंने कहा कि कौशल्या आज यशोदा के रूप में जिनके पास में चौदह वर्ष तक रहा,
जी।
उनके रूप में आज यशोदा का जन्म हुआ है।
बिल्कुल।
तो आज उनके सानिध्य में मैं हूँ चौदह साल तक।
जी।
इसलिए कर्मों का फल व्यक्ति को भोगना ही पड़ता है, चाहे भगवान की माता जन्मी हो, चाहे खुद परमपिता परमेश्वर हो।
बिल्कुल।
आप देखिए कि एक उदाहरण और मैं देता हूं आपको। भगवान कृष्ण को यह मालूम था कि मेरा मित्र जो है सुदामा धनवान नहीं है, लेकिन तब तक उन्होंने उसको कुछ नहीं दिया कि जब तक उसके पिछले जन्मों का कर्म खत्म नहीं हो गया।
जी। जी।
क्योंकि अगर वो पहले दे देते, अगर वो पहले दे देते तो शायद ऐसा होता कि अगला जन्म भी उसको सुदामा के रूप में गुजारना पड़ता।
गुजारना पड़ता। जी।
तो भगवान कभी भी किसी के साथ धोखा नहीं करते, कर्मों के आड़े वो भी नहीं आते, इसलिए कर्म प्रधान कहा गया है।
जी। आचार्य श्री, क्या वाकई ही ये जो अ, संचित कर्म है ये व्यक्ति को भोगने ही पड़ते हैं? क्या ऐसा कोई निदान नहीं है कि हम इनको इनको दूर कर सकें या इनसे पार पा सकें?
देखिए, जो आपने बोया है उसको काटना होगा। तपेश्वरी सो राजेश्वरी, राजेश्वरी सो नरकेश्वरी, यानी जो तप करता है जो राजा बनता है, यानी जो तप करता है वो राजा बनता है, और राजा बनने के बाद वह कुर्सी का दुरुपयोग करता है तो फिर वह नरकगामी हो जाता है।
जी। बिल्कुल।
तपेश्वरी सो राजेश्वरी, राजेश्वरी सो नरकेश्वरी। इसका मतलब यही श्रृंखला हमारे जीवन में चलती आ रही है। आपको कर्मों से कोई नहीं भगा सकता।
जी।
आप भागना भी चाहें तो कर्मों से भाग नहीं सकते।
आचार्य श्री, यहाँ आपसे जानना चाहेंगे, ये जो हम बात कर रहे हैं पुराने जन्मों के कर्म की, ये हमारे व्यापार और नौकरी को कैसे प्रभावित करते हैं?
जैसे आप समझ लीजिए कि अगर मैं संबंध की बात करूं तो माता का संबंध हमारे चंद्रमा से होता है और पिता का संबंध हमारे सूर्य से होता है।
जी।
ऐसे ही व्यापार का संबंध हमारे बुध से होता है और शनि का संबंध हमारी नौकरी से होता है।
जी। जी।
अगर किसी व्यक्ति को उच्च शिक्षा चाहिए तो बृहस्पति बड़ा बलवान होना चाहिए, पंचम भाव बड़ा बलवान होना चाहिए।
जी।
तो कहीं ना कहीं हम उनसे जुड़े हुए हैं, हम कुंडली से बाहर जा ही नहीं सकते।
जी। जी।
आप किसी भी चीज़ को उठा के देख लीजिए, जन्म पत्रिका के अंदर सब कुछ है।
जी। जी।
अगर आप संतान के बारे में जानना चाहते हैं तो पंचम भाव, अगर आप दाम्पत्य जीवन के बारे में जानना चाहते हैं सप्तम भाव काम करता है आपका।
जी।
अगर आप भाग्य के बारे में जानना चाहते हैं तो नवम भाव काम करता है। अगर वहीं आप अपने स्वास्थ्य के बारे में जानना चाहते हैं तो लगन आपका मजबूत होना चाहिए।
बिल्कुल।
ऐसे लोग आपने देखे होंगे बहुत सारे जिनके पास कुटुंब का धन प्राप्त हो जाता है, सेकंड हाउस बड़ा बलवान होता है। जैसे हम पिछली बार, जैसे हम बात कर रहे थे अभी कि बहुत सारे लोग धनवान हो जाते हैं तो कुटुंब का धन उस व्यक्ति को प्राप्त हो जाता है।
प्राप्त हो जाता
तो कहीं ना कहीं जन्म पत्रिका हर चीज़ में आपको मदद करती है।
मदद करती है। एक ही समय में, एक ही वक्त पर दो बच्चे पैदा होते हैं, लेकिन एक व्यक्ति जो, एक जो बच्चा है वो धनवान हो जाता है और जबकि दूसरा बच्चा जो होता है वो बड़े सामान्य परिवार में पैदा हो जाता है। दोनों की कुंडलियां लगभग लगभग सेम रहती हैं, लेकिन फिर भी दोनों के जीवन में ज़मीन आसमान का अंतर देखने को मिलता है।
जी, ये प्रश्न बड़ा ही महत्वपूर्ण है और इस प्रश्न के माध्यम से अनेक लोगों को संतुष्टि भी मिलेगी।
जी।
क्या है भावना जी कि जैसे मैंने अभी आपसे कहा कि कर्मों के बारे में, एक जातक, जैसे आप समझ लीजिए कि मुकेश भाई अंबानी के घर में अनंत नाम का कोई जातक पैदा हुआ और उसी समय अनंत के समय पर भी अनेक लोग देखे होंगे कि जन्मे होंगे।
जी। जन्मे। जी।
तो इसका मतलब ये हुआ कि कहीं ना कहीं कर्म उस जन्म के आड़े आ गए।
जी।
अनंत जो है कहीं ना कहीं पिछले जन्मों में ऐसा व्यक्ति रहा होगा कि जिसने मोती दान किए होंगे, धर्म किया होगा, पाप से विमुख रहा होगा।
बिल्कुल। जी।
ऐसे व्यक्ति उच्च परिवार में जन्मते हैं, उनको सुख, जैसे मैंने अभी आपसे कहा कि तपेश्वरी सो राजेश्वरी, राजेश्वरी सो नरकेश्वरी, जो व्यक्ति तप करता है वो राजा बनता है।
जी।
चाहे अनंत ने कुछ नहीं किया हो, लेकिन उसे सब कुछ प्राप्त है और जीवन भर वो उसको भोगेगा भी।
बिल्कुल। बिल्कुल।
अब आपके प्रश्न पर आता हूं कि एक जातक जो है उसी समय पर पैदा हुआ, वो क्यों पैसे वाला नहीं है?
जी। जी, जबकि दोनों के नक्षत्र बिल्कुल सेम है।
बिल्कुल सेम, बिल्कुल सेम मिलेंगे, नक्षत्र सेम मिलेंगे।
हम्म हम्म।
देखिए नक्षत्र सेम मिल सकते हैं, वहाँ बहुत सारी चीज़ें डी नाइन चार्ट में कहाँ पर प्लानेट गया हुआ है, बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पर अलग हो जाती हैं।
जी।
बड़ा ही लंबा एपिसोड हो जाएगा समझाने के लिए।
जी।
इस बात को ध्यान रख लीजिएगा आप कि जो जातक सामान्य परिवार में पैदा हुआ है और उन्हीं के जो धनवान व्यक्ति है उसके समय में पैदा हुआ है, तो निश्चित तौर पर गारंटी के साथ वो व्यक्ति एक ना एक दिन धनवान अवश्य होगा।
जी।
जब उसकी महादशाएं, अंतरदशाएं, उसके पिछले कर्मों का बैलेंस खत्म होगा तो निश्चित तौर पर धनवान बन करके ही
अपना जीवन यापन करेंगे।
जीवन यापन करेगा। वो जन्मा तो गरीब था, लेकिन मरेगा वो अमीर होकर के।
जी।
इसलिए कर्मों के साथ साथ में और जन्म कुंडली भी, आपने अनेक लोग देखे होंगे ऐसे कि सामान्य परिवार में कोई जातक पैदा हुआ और वो अचानक से धनवान बन गया।
जी।
और बहुत सारे लोग हैं ऐसे, बहुत उदाहरण हैं।
जी।
यहाँ तक कि धीरू भाई अंबानी भी एक सामान्य परिवार में पैदा हुए थे,
जी।
वो भी धनवान हुए।
जी।
तो जब तक कर्मों का बैलेंस समाप्त नहीं हो जाता, पिछले जन्मों के पाप कर्मों का लेखा जोखा खत्म नहीं हो जाता, तब तक आप धनवान नहीं बन सकते।
जी।
और आपको धनवान कोई बना ही नहीं सकता।
जी।
हम कहते हैं ना कि उसने पैसा दे दिया तो मैं धनवान बन गया, अगर मैं आपका साथ नहीं देता तो आप धनवान कैसे बन जाते। ये सब कहानियां हैं।
जी।
व्यक्ति को समय पर सब कुछ प्राप्त हो जाता है।
बिल्कुल।
जब उसकी दशाएं, अंतर्दशाएं, महादशाएं काम करती हैं तो निश्चित तौर पर वह व्यक्ति भी धनवान बन जाता है जो सामान्य परिवार में पैदा हुआ हो।
क्या हम अपनी कुंडली के माध्यम से ये जान सकते हैं कि अब हमारे जो ये संचित कर्म हैं, जो हम पिछले जन्मों में कर्म करके आए हैं, ये खत्म होने वाले हैं या ये कब तक खत्म हो पाएंगे?
देखिए, दशाएं, महादशाएं, अंतर्दशाएं अनेकों ऐसी चीज़ें हैं जो कुंडली के माध्यम से बताती हैं कि योग कारक प्लानिट की दशा आपको धनवान बना देगी, या कब तक आपने पिछले जन्मों के कर्मों का भुगतान करना पड़ेगा।
जी। करना पड़ेगा।
पिछले जन्मों का जो भाव है वो पंचम भाव है, उस भाव को देख करके भी हम ये निर्धारित कर सकते हैं कि इस व्यक्ति को कब तक कष्ट उठाने पड़ेंगे।
जी।
अब देखिए, जैसे शनि की महादशा चल रही हो, शनि योगकारक प्लानिट हो, तो अनेकों सालों से व्यक्ति मेहनत कर रहा हो
जी। जी। जीवन उसका संघर्ष में ही निकल जाता है।
संघर्ष में, लेकिन अचानक से आपने देखा होगा कि वो धनवान बन गया।
जी। जी।
ऐसे ही अगर किसी व्यक्ति की पत्रिका के अंदर, फॉर एग्जांपल बता रहा हूं मैं आपको, ये सटीक फॉर्मूले हो सकते हैं, लेकिन पत्रिका देखने के बाद
जी। बात।
अगर किसी पत्रिका के अंदर बृहस्पति किसी के बलवान हो
जी।
और लगन कमजोर हो, उसका टेंथ लॉर्ड भी कमजोर हो, उसका भाग्य स्थान भी कमजोर हो, उसका सिक्स भाव भी कमजोर हो, उस व्यक्ति ने जीवन में कुछ नहीं किया।
जी। जी।
ऐसा समझ लीजिए, उस व्यक्ति ने जीवन में केवल मेहनत के अलावा कुछ नहीं किया। लेकिन जब उसकी संतान उत्पन्न होगी और संतान के माध्यम से उसको धन की प्राप्ति होगी तो निश्चित तौर पर वह धनवान अवश्य बनेगा।
जी। बिल्कुल।
किसी व्यक्ति की मैरिज हुई, अचानक से लक्ष्मी का घर में आगमन हुआ तो समझ लीजिए वो धनवान बन गया।
आगमन हुआ। बिल्कुल।
ये भी देखा गया है।
जी।
आज बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि हम जब पैरों पे खड़े हो जाएंगे पिताजी तब जाकर के विवाह करेंगे, और विवाह में बहुत देरी हो जाती है और फिर वो कहते हैं कि किसी भी प्रकार से विवाह हो जाए।
विवाह करेंगे। जी। बिल्कुल।
ना उनको अच्छी नौकरी मिली, ना उनका अच्छा व्यापार हुआ, और अंत में बत्तीस साल, तैंतीस साल, चौंतीस साल हो जाती है, उसके बाद विवाह के लिए भी परेशान रहते हैं।
जी। बिल्कुल।
ये हमारे समाज की व्यवस्था कुछ ऐसी बिगड़ चुकी है कि हमें पहले नौकरी चाहिए, हम पैरों में, आप अपने हिसाब से पैरों पे नहीं खड़े हो सकते महाराज।
जी।
मैंने ऐसी अनेकों कुंडलियां देखी हैं कि जब व्यक्ति की मैरिज होगी, अब आप समझिए कि जब व्यक्ति की मैरिज होगी तभी वो धनवान बनेगा, सप्तम भाव धन लेकर के आएगा।
जी।
इसका मतलब ये हुआ कि आप वैसे ही पैर पर पीट रहे थे कि मैं अपने पैरों पर खड़ा रहूंगा, तो पैरों पर खड़े आप तभी होंगे जब लक्ष्मी आपके घर में आएंगी।
जी। प्रवेश करेंगी। जी।
जब सेवन्थ हाउस का लॉर्ड नाइन्थ हाउस में बैठा हो, इसका कॉम्बिनेशन बन रहा हो, तो निश्चित तौर पर समझ जाइए आप तभी धनवान बनेंगे कि जब आपके यहाँ लक्ष्मी आएंगी, आपका विवाह होगा।
आचार्य श्री, वो उपायों के बारे में भी हम जानना चाहेंगे, क्योंकि निसंदेह जैसे कि आपने बताया कि ये जो हमारी कुंडली है हमारे जीवन का आईना है, हमारे जीवन का प्रतिबिंब है, हमारे जीवन को दर्शाता है कि किस तरीके से हम अपना जीवन जिएंगे। तो क्या कुछ उपाय भी ऐसे होते हैं जिन्हें करने के बाद हम अपने जीवन में ये जो परेशानियां आ रही हैं उन्हें दूर भले ही ना कर पाएं, लेकिन उन्हें कम जरूर कर सकते हैं?
देखिए, जब हम उपायों की बात करते हैं तो बहुत सारे उपाय आजकल मार्केट में चल रहे हैं।
जी।
आपको भी ज्ञात होगा कि सोशल मीडिया के माध्यम से अनेकों उपाय व्यक्तियों को सुख के दिए जाते हैं कि आज आप ये लिख लोगे अपने हाथ पर तो इतने पैसे वाले बन जाओगे, है ना, अनेकों।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन उपाय हकीकत में मेडिसिन का काम करता है। मैं इसलिए उपाय देने से डरता हूँ कि जब मेरे पास आपका एक्सरा नहीं है,
जी।
किसी डॉक्टर के पास जाते हैं आप तो सबसे पहले वो क्या कहता है कि भाई मेरे पेट में दर्द हो रहा है। आप कहते हैं कि मेरे पेट में दर्द हो रहा है, तो डॉक्टर क्या कहता है, भाई एक्सरा करवा के लाओ। वो आपको तुरंत दवाई नहीं दे देता।
जी। बिल्कुल।
तो ऐसे ही जन्म पत्रिका है, जब तक आपके पास जन्म कुंडली नहीं है
जी।
तब तक आप उपाय का निर्धारण कैसे कर लेते हैं, मुझे समझ में नहीं आता।
जी।
बड़ा ही सिंपल सी बात है। हाँ, उपाय के तौर पर सामान्य उपाय कर सकते हैं, जैसे धन के लिए आप धन के जो कारक हैं बृहस्पति देव हैं, बृहस्पति की पूजा पाठ कर सकते हैं, बृहस्पति का व्रत रख सकते हैं, और जो भी ग्रह धनभाव का स्वामी बन रहा हो उसकी पूजा पाठ, उसके देवता की पूजा पाठ, उसके नक्षत्रों की पूजा पाठ हम कर सकते हैं।
जी।
लेकिन ये सब कुछ आपकी जन्मपत्रिका को देख करके ही सटीक उपाय दिए जा सकते हैं।
जी।
देखिए, बहुत सारे ऐसे उपाय हैं कि जो जीवन में और जहर घोल देते हैं।
जी।
ऐसा समझ लीजिए, अगर छठे भाव का उपाय आपने करना हो या एट्थ हाउस का उपाय करना हो या ट्वेल्थ हाउस का उपाय करना हो, तो छठा भाव रोग ऋण शत्रुओं का है। और किसी व्यक्ति ने आपको ये बता दिया कि उसको दबा दो, बहुत सारे उपाय हैं कि भाई मंगल की चीज़ों को दबा दो, सूर्य की चीज़ों को दबा दो, तो ऐसा समझ लीजिए कहीं ना कहीं जो शत्रु आपके सामने नहीं बोल पाते थे, अचानक से बोल उठते,
जी। जी।
मतलब शत्रुओं के अंदर पावर आ जाती है।
जी।
तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका हित हो गया।
बिल्कुल।
ऐसे ही अगर एट्थ हाउस के उपाय करने हो, देखिए उपाय को अलग-अलग तरीके से किया जा सकता है।
जी।
अगर आपने एट्थ हाउस के ऐसे उपाय कर लिए या ट्वेल्थ हाउस के उपाय कर लिए, जैसे ट्वेल्थ हाउस के कोई उपाय कर लिया आपने, किसी ने कहा कि भाई जा करके शमशान में ये सब चीज़ें दबा दो, तो ऐसा भी देखा जाएगा कि जो केस अभी तक नहीं उभरा था, आपके ऊपर चल रहा था, वो उसी समय उभरेगा जब आपने उपाय किया और तुरंत ही वो एक्टिव हो गया।
हम्म, हम्म। जी।
ट्वेल्थ हाउस एक्टिव होते ही समझ लिए कोर्ट कचहरी मुकदमा और हैवी हो गए आपके ऊपर। तो उपाय देते समय हमें एक्सरा बहुत ज़रूरी है, कुंडली बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल।
जहाँ तक मैं आपको बताऊं कि बहुत सारे ऐसे प्रश्न होते हैं कि जन्म पत्रिका के माध्यम से भी आप उनकी जानकारी प्राप्त नहीं कर सकते।
जी।
जैसे आपने पूछा कि मेरी नौकरी कब लगेगी, तो आपको प्रश्न कुंडली लगानी ही पड़ेगी
जी। जी।
कि व्यक्ति की नौकरी कब लगेगी। किसी का कोई बच्चा घर छोड़ के चला गया, किसी के घर में चोरी हो गई, तो जन्म पत्रिका देखने के लिए बहुत डीप हमें कैलकुलेशन करनी पड़ती है।
जी। जी।
लेकिन प्रश्न कुंडली के माध्यम से बड़ी भांति आप बता सकते हैं कि ये दो घंटे में आएगा, चार घंटे में आएगा, खोई हुई वस्तु मिलेगी आपको नहीं मिलेगी।
जी।
तो ये सब चीज़ें गोचर कुंडली, जो कि हम प्रश्न कुंडली कहते हैं, प्रश्न कुंडली के माध्यम से भली भांति आप इन बातों को, छोटी-छोटी बातों को जान सकते हैं।
जी।
लेकिन आपको हर बार जब भी, जैसे आपके पास पत्रिका नहीं है, date of birth, time of birth, place of birth नहीं है आपके पास, एक्यूरेट नहीं है, तो इन माध्यमों से जब आप हमारे पास आए, उस समय की एक घटना हुई कि ग्रह कहाँ कहाँ विराजमान है, उस समय प्रश्न कुंडली लगाई आपकी और उस समय बता दिया कि आपका ये कार्य होगा या नहीं होगा।
जी।
बार बार आपको हमारे पास आना पड़ेगा और जोशी के पास जाता भी रहना चाहिए।
जी। जी।
बार बार महीने, छः महीने, साल भर में आपको हमेशा अपने एस्ट्रोलॉजर को याद करते रहना चाहिए।
जी, जिस तरह से एक व्यक्ति अपना रूटीन चेकअप कराता है, उस तरीके से हमें अपनी कुंडली का भी विश्लेषण कराते रहना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल। ऐसा ही समझ लीजिए कि हम अपनी बॉडी का चेकअप कराते हैं, हम एक दिन अपने एस्ट्रोलॉजर के पास चले जाते हैं और अब पहले क्या चल रहा था और अब क्या चल रहा है, आगे क्या चलेगा, एक ही दिन में उसको फीस दे करके भाई अब हम सुकून से जिएंगे, अब जोशी महाराज के पास जाना नहीं पड़ेगा।
जी। जी। फ्री जी। हम्म, हम्म।
भाई आपकी तबीयत ख़राब होती है
जी।
तो आप डॉक्टर के पास जाते हैं ना, तो ऐसे ही आप एस्ट्रोलॉजर के पास जाइए, कौन सी दशाएं चल रही हैं, कैसा वक्त आपका चल रहा है, ये सब कुछ वही बताएगा।
बिल्कुल।
अगर आप ऐसा करते हैं तो 100% एस्ट्रोलॉजर भी 100% देने की कोशिश करता है आपको।
जी।
लेकिन आप कभी-कभी जाते हैं, कभी साल दो साल में आप चले गए कि जी मैं तो इस चीज़ें लेकर के परेशान हूँ, तो आपको थोड़ा धैर्य के साथ साथ अपना रूटीन भी चेंज करना पड़ेगा कि आप अपने डॉक्टर के पास जाते रहें।
जी। कई बार ऐसा होता है कि एक व्यक्ति कुछ समय के लिए धनवान होता है और वही व्यक्ति कुछ समय बाद बहुत कंगाल हो जाता है या पैसा उसके हाथ से चला जाता है। ये भी कहा जाता है कि जो लक्ष्मी का स्वरूप है वो चंचला है, वो एक समय पर कभी भी एक जगह नहीं ठहरती हैं। व्यक्ति जो है वो गरीब हो जाता है या धन की हानि उसे होना शुरू हो जाती है। तो ऐसी परिस्थिति में व्यक्ति को क्या करना चाहिए?
देखिए भावना जी, ये बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कोई व्यक्ति एक समय पर अमीर था, उसके दादा परदादाओं का धन उसके पास था या वो पैसे वाला था।
जी। हम्म, हम्म।
सबसे पहले हमें ये देखना होगा कि उसके पास कौन सा धन है।
हम्म।
उसके पास सेकंड हाउस का धन है।
जी।
सेकंड हाउस मतलब उसके कुटुंब का, उसके दादा परदादाओं का कमाया हुआ धन है, या फिर उसका खुद का धन है, यानी इलेवेंथ हाउस। अगर इलेवेंथ हाउस से कमाया हुआ धन समाप्त हो जाता है तो कहीं ना कहीं आपकी कमजोरी हो सकती है, कहीं ना कहीं आपके डिसीजन गलत हो सकते हैं।
जी।
और जब पूर्वजों का धन होता है, सेकंड हाउस बलवान होता है इस केस में, और उस व्यक्ति को ही धन की प्राप्ति होती है, तो ऐसा व्यक्ति धन पा करके घमंड भी महसूस कर लेता है, लेजी भी हो जाता है, और जो उसके परिवार वाले, उसके कुटुंब वाले, उसके माता पिता, दादा श्री जो करते थे, दान तप दया जो भी करते थे, वो सब कुछ भूल जाता है, क्योंकि उसको धन जो है वो केवल
जी। जी।
कुटुंब से मिल गया, उसे मेहनत नहीं करनी पड़ी।
जी।
शनि का काम तो उसे करना ही नहीं पड़ा, शनि की कृपा तो प्रॉपर तरीके से उसे मिली ही नहीं, क्योंकि शनि तो मेहनत कराते हैं तभी धन देते हैं, और उसको केवल वो धन मिला जो दादा परदादाओं से जुड़ा आ रहा था।
जी। जी। जी।
लेकिन ये बात हम भूल जाते हैं कि जो दादा परदादा तप, दया, दान जो भी करते थे, उस धन में से अपना दशांश निकालते थे, किसी मंदिर में सेवा देते थे, ये हम भूल जाते हैं। अपनी कुल देवी का कुछ उसमें से हिस्सा निकलता था, लेकिन आज बच्चों की चलती है
जी। बिल्कुल।
और वो बच्चे इसको ढोंग समझते हैं।
बिल्कुल।
वो कहते हैं मंदिर में क्यों दें, कुलदेवी को हम क्यों प्रसन्न करें।
जी।
बहुत लोगों को तो ये भी नहीं पता कि कुलदेवी होती क्या है।
जी।
आपने जो प्रश्न पूछा है इसके केस में 90% वो लोग धनहीन हो जाते हैं जो ये सब चीज़ें नहीं कर रहे जो उनके पूर्वज करते आए थे।
जी।
तो उनको सबसे पहले सलाह मेरी यही होगी कि अगर आप धनवान थे और अब धनहीन हो चुके हैं तो आपको जो आपके माता-पिता आपके पूर्वज करते आ रहे थे, कोई मंदिर में आपका सेवा जाती थी, हम्म, आपके पास धन नहीं है तो वहाँ जाकर के सेवा करना आरंभ कर दीजिए।
जी। जी।
बहुत सारे लोग आपने देखे होंगे कि झंडे वाले मंदिर या बहुत सारे मंदिरों में सेवा चप्पलों को भी उठाते हैं वो।
बिल्कुल।
लेकिन आपको ये बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए कि ये जो धन है हमें कहाँ से प्राप्त हुआ है।
बिल्कुल।
वो जो पूर्वजों की कृपा, और पूर्वजों पर किसकी कृपा थी?
जी।
आपके इष्ट की कृपा थी, उनके उनके इष्ट की कृपा थी, उस मंदिर की कृपा थी जिस मंदिर में आप जाते थे,
जी।
जिस मंदिर में कुछ आप दान दे के आते थे या किसी पशु पक्षी को खिला के आते थे।
जी।
ये सब कुछ आपने बंद कर दिया।
बिल्कुल।
किसी को दान दिया जाता था आपके द्वारा, आपकी संस्था के द्वारा, आपकी कंपनी के द्वारा, लेकिन सब कुछ आपने समाप्त कर दिया धीरे धीरे।
जी।
आपने केवल उनका धन अपने यूज़ के लिए रखा कि मैं लग्जरी लाइफ जीऊंगा, मेरे से बड़ा कोई नहीं है।
जी।
तो धीरे धीरे वही लोग, 90% वही लोग धनहीन हो जाते हैं,
जी।
उसको कोई नहीं रोक सकता। और अगर ये सब काम करने लग जाए तो निश्चित तौर पर वह समय दोबारा लौट करके आ जाता है।
तो दर्शकों, अगर आप भी अपना खोया हुआ समय वापस पाना चाहते हैं, अगर पहले आप धनवान थे और अब धन की हानि लगातार हो रही है, तो हमें कहीं ना कहीं हमारे पूर्वजों के पदचिन्हों पर चलना होगा, उनकी आस्था में विश्वास रखना होगा और अपनी कुंडली का आकलन तो ज़रूर करवाना होगा। अगर आप आचार्य श्री से मिलना चाहते हैं तो नंबर आपकी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहे हैं, बात कर सकते हैं, सलाह ले सकते हैं। फिलहाल वक्त हो गया है आप सभी से विदा लेने का, लेकिन जाने से पहले हम आचार्य श्री का धन्यवाद करना चाहेंगे। आचार्य श्री, इन तमाम सवालों के जवाब आपने दिए, उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी।